हम समझते हैं फेक्टर और मल्टिपल को फेक्टर किसको हम कहते हैं और नबर X is said to be factor of Y if Y is divisible by X X कोई नबर है Y भी कोई नबर है हम X को Y का फेक्टर तभी कहेंगे जब Y X के divisible हो मतलब हम Y को X से divide करें तो हम X को Y का फेक्टर कहेंगे X Y कोई भी नबर हो सकते हैं आई अब multiple की definition समते हैं और number Y is said to be multiple of X हम Y को X का multiple तभी कहेंगे जब X is a factor of Y मतलब Y is divisible by X हो अच्छा यह तो हमें definition लिखी अब इनके examples समझते हैं पहले यह notes भी आप लिख लें यह one is a factor of every number यह जो one होता है यह हर एक number का factor होता है किसी भी number को आप one से divide करेंगे तो remember zero आएगा यानि कि one is a factor of every one number अच्छा every number is a factor of itself हर number अपने आपका factor होता है यानि के देखो 3 है 3 3 is divided by 3 यानि 3 पर 3 की table लगती है तो हम 3 को खुद का क्या कहेंगे factor कहेंगे कोई भी number या जरूर नहीं के 3 हर number सब number अपने आपके factor है अब every number is a multiple of itself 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 हर number अपने आपका multiple है अब zero is multiple of everyone every number zero को किसी भी number से divide करेंगे हमेशा answer zero आएगा यानि के reminder भी zero आएगा तो हम सब इन आपर को zero का multiple कहेंगे आएगे कुछ examples न के बारे में समझते हैंगे देखो हम 3 को 15 का filter कहेंगे तभी जब 15 is divided by 3 हो यारी हम 15 को 3 से divide करके देखेंगे 5 3 दा 15 15 से 15 या 0 तो हम 3 को 5 का 15 का क्या कहेंगे factor कहेंगे और 15 को 3 का क्या कहेंगे multiple अच्छा अब देखेंगे 12 है इन 12 पर कौन से numbers की टेबल लगती है वन की भी 2 की भी 3 की भी 4 6 9 12 यह चो numbers है इन यह numbers 1 2 3 4 4 6 9 9 sorry 12 इन इन सब numbers की इस number पर टेबल लग रही है यानि के यह जो यह जो number है यह 12 के क्या है factor है और factor यह जो 12 है यह numbers का क्या है multiple है चलो यह समझ दिया हमने क्या भरा 3 13 का factor है तो हम 13 को 3 से divide करके देखेंगे 13 यहां पर रखेंगे 3 4 3 दा 12 है देखें इसका remainder 0 आया मतलब 13 is not divisible by 3 यानि 13 is not divisible by 3 then 13 is 3 is not factor of 13 and also 13 is not multiple of 3 अगर 3 की table 13 पर लगती यानि remainder 0 आता तो हम 3 को 13 का factor कहते और 13 को 3 का multiple कहते पर इसा नहीं हुआ यहां parameter मना आया मतलब किसी भी number को किसी भी divisor को किसी number से divide कर remainder 0 आये तो हम उस divisor को कहेंगे factor और जो numbers होगा divided होगा उस number को हम कहेंगे उस divisor का multiple अच्छा अब हमने समझा factor और multiple जी अब हम इन नोट्स को समझें one is a factor of every number यानि के हर एक number one से divide होता है यानि के for example n, n कोई भी number है, any number इसको हम one से divide करेंगे तो remainder 0 आयेगा, इसलिए one को n का क्या कहेंगे factor कहेंगे देखें, n बन दा, n, n से end गया 0, remainder 0 आया तो one को n का क्या कहेंगे factor कहेंगे n कोई भी number है, ये 5 हो सकता है, 10 हो सकता है, 11, कौन सापनी number हो सकता है उसको हम one से divide करेंगे, तो remainder 0 आयेगा, five बन दा, five तो one को five का factor कहेंगे, किसी भी number को one से divide करेंगे, remainder 0 आयेगा तो हम one को उस number का factor कहेंगे, ये note है, कि one is a factor of every number चलो, every number is a factor of itself number, हर एक number खुद का factor होता है यानि कि n, n कोई भी number है, ये खुद का factor है, यानि n को हम n से divide करेंगे, तो remainder 0 आएगा तो हम इस n को n का क्या कहेंगे, factor कहेंगे, यानि 3 को अगर 3 से divide करें, 3 बन दा, remainder 0 आया, मुत्रब 3, is it divisal by 3 तो हम 3 को factor कहेंगे, 3 का, किसी भी number को, खुद से divide कर, उसी number से, जो number दिया गया हो, तो remainder 0 आएगा अब 0 is multiple of every number, अब 0 है, 0 is divisal by every number, 0 को किसी भी number से divide करेंगे, जो remainder होगा वो 0 होगा, अगर end, end को भी भी number है, इससे हम, 0 को इससे हम divide कर रहें, 0 end दा, 0 अब देखें, remainder 0 आया, मतलब end को हम 0 का factor कहेंगे, end is any number, किसी भी number को 0 से divide करेंगे, answer 0 आएगा तो उन numbers को जो भी, जो भी numbers आप divide करोगे, 0 से, remainder 0 आएगा, बतलब, every number, every number is, 0 is a multiple of every number, चलो, यह समते हैं, every number is a multiple of itself, यह वो ही हुआ जैसे, यह हमने समझा, कि हर number, समझा, खुद के factor भी होते हैं, खुद के multiple भी होते हैं, यह जो 5 है, 5 की table 5 पर 1 बार लागेगी, तो हम इस 5 को 5 का multiple कहेंगे, और इस 5 को 5 का factor भी कहेंगे, यह दोनों एक दूसरे के क्या हैं, multiple भी हैं, factor भी हैं, 25 हैं, यह है 25, 25, अब 25 पर 25 की table एक बार लगेगी, तो यह 25 क्या हुआ, 25 का factor हुआ, और यह 25 खुद इस 25 का multiple हुआ, हर number, सब number अपने आपके multiple होते हैं,